हेलो नमस्कार साथियों, मैं हरबीर सिंह स्वागत करता हूं आप सभी का आपके अपने study channel study 24 official and news 48 express में। तो फ्रेंड्स, आपको बताना चाहता हूं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में हमारे दूसरे चैनल का लिंक है जिसमें आपको daily current affairs, free notes और आपको फ्री स्टडी कराई जाएगी, फ्री मॉक टेस्ट वगैरह आपको प्रोवाइड कराए जाएंगे। तो उस चैनल को आप सब्सक्राइब कर लीजिए और साथ में आपको जो ये चीज़ें मिल रही हैं इनका आप इंजॉय करते रहिए। तो अभी आपके लिए कुछ इंपॉर्टेंट अपडेट लेकर आया हूँ मैं, जैसा मैंने आप लोगों को पहले बताया था और जैसा आपने थंबनेल में देखा है उसी टॉपिक पे हम बात करेंगे, ज़्यादा टाइम नहीं लेंगे, तो वीडियो के साथ बने रहिए और आपके भी अगर कुछ क्वेश्चंस हैं तो वो आप कमेंट करके ज़रूर बताइए। तो साथियों, जैसा आप जानते हैं कि DSSSB ने कोर्ट में अपडेट दी थी, कोर्ट में जवाब दिया था कि मार्च तक हम वैकेंसीज की जो प्रक्रिया है वो पूरी कर लेंगे, लेकिन इसके बावजूद भी कोई काम नहीं हुआ। तो हमने एडवोकेट अशोक अग्रवाल सर से रिक्वेस्ट करी कि सर आप कुछ करिए। तो एडवोकेट अशोक अग्रवाल सर के प्रयास से ही DSSSB ने पहले भी जवाब दिया था, पहले भी वैकेंसीज आई थी। तो अभी हमने एडवोकेट अशोक अग्रवाल सर से बात करी थी, तो उन्होंने सबसे पहले जो DSSSB में DSSSB के जो चेयरपर्सन हैं उनको लेटर लिखा था कि आप वैकेंसीज निकाल लिए, नहीं तो हम कोर्ट में जाएंगे, उनको वार्निंग दी थी। इसके बाद उन्होंने ज़्यादा देर नहीं करते हुए सीधे वो कोर्ट में चले गए। वहाँ पे जो अवमानना याचिका है वो दायर की वहाँ पे। और इसके बाद सबसे अच्छी बात यह है कि इसके ऊपर जो फैसला आने वाला है, क्योंकि DSSSB को जानकारी देनी थी कि कब तक वो वैकेंसीज निकालेंगे, लेकिन उन्होंने अपना कोई भी काम टाइम पे नहीं किया। और इसका मतलब होता है कि कोर्ट का ऑर्डर नहीं मानने पर अवमानना याचिका दायर की जाती है। तो एडवोकेट अशोक अग्रवाल सर ने अवमानना याचिका दायर कर दी DSSSB पे कि उन्होंने वैकेंसीज नहीं निकाली। DOE ने DSSSB को वैकेंसीज भी भेज रखी हैं और क्या देरी है, ना तो ये कोई जवाब दे रहे ना कुछ हो रहा। तो उन्होंने जो DSSSB पे अवमानना याचिका दायर की है, अब उस याचिका के बाद जो सुनवाई होने वाली है वो तेईस, तेईस दिसंबर 2019 को होने वाली है, मतलब मंडे को उस पर सुनवाई होने वाली है। तो ये एक अच्छी अपडेट है आप लोगों के लिए। और अगर सारी चीज़ें शांतिपूर्ण ढंग से चलती रहे, जैसा आप जानते हैं कि अभी देश के अंदर माहौल इतना अच्छा है नहीं, लेकिन अगर सारी चीज़ें अच्छी रही 99% जो है ये हो जाएगा। जो 23 तारीख को सुनवाई है वो बिल्कुल आराम से हो जाएगी।
और फिर आप लोगों को जो भी आगे की अपडेट है, तो एक आप समझ सकते हैं कि मंडे का जो दिन होगा न्यू वैकेंसीज के लिए बहुत बड़ा दिन होगा और DSSSB इसमें क्या जवाब देता है, क्योंकि अब की बार ये चीज़ें बड़ी बड़े लेवल पे हाईलाइट हो रही हैं और ये मजबूरी हो गई है DSSSB की को अब इनको वैकेंसीज निकालनी होंगी, क्योंकि अब इनके पास कोई रास्ता नहीं बचा है। क्योंकि एडवोकेट अशोक अग्रवाल सर भी अब इतने वो नहीं है, सुस्ती में नहीं है, बहुत एक्टिवली काम कर रहे हैं, बहुत अच्छे से काम कर रहे हैं। तो अब देखते हैं क्या होता है। तो I hope कल का जो दिन होगा आप लोगों के लिए बड़ा अच्छा होगा। तो देखते रहिए। Good bye, take care, thank you.